नमस्कार BSE IPF की श्रृंखला में आपका बहुत बहुत स्वागत है। World Investor Week 2020 के उपलक्ष्य में हम ये जो पूरी श्रृंखला चला रहे हैं कि सामान्य निवेशक जब भी कभी स्टॉक मार्केट में आएगा तो क्या क्या खबरदारी और क्या क्या फॉर्मेलिटी उसे निभानी पड़ती है, उस पर चर्चा करें। अब तक हमने क्या क्या अकाउंट्स लगेंगे इस पर बात करी। अपने यूट्यूब चैनल पर अलग एक पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, सो जो निवेशक इसके बारे में शुरू से लेकर अब तक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं वो यूट्यूब चैनल पर जरूर भेंट दे। ये सारे सत्र अब तक BSE IPF और सेबी लेकर आ रहा है, तो सत्र के अंत में उन्हें भी धन्यवाद बोलना मत भूलिएगा। हमने अब तक चर्चा की कि यदि कोई सामान्य निवेशक बाजार में आ रहा है तो उसे कैसे trading trading account, demat account, saving account अनिवार्य है, क्या क्या कागजात लगेंगे, क्या क्या फॉर्म्स उसने साइन करने चाहिए, KYC और अकाउंट ओपनिंग FORM जब उसे साइन करना है तो इस सत्र में हम लोग एक सैंपल KYC FORM देखने वाले हैं कि KYC FORM किस तरीके से होता है और क्या क्या इन्फॉर्मेशन KYC FORM में भरनी पड़ती है, जो भरने के बाद ही हमारी KYC बनती है। और उसी के साथ साथ जब हम अकाउंट ओपनिंग FORM भरेंगे तो हमारी पहली जो पूरी प्रक्रिया है, जो प्रोसीजर है स्टॉक मार्केट में आने की, अकाउंट्स खोलने की और उसके बाद ट्रेड करने की, वो पूरी होती है। आइए जानते हैं एक सैंपल KYC FORM कैसे बनता है। तो ये एक उदाहरण के तौर पर लेकर आए हैं सैंपल KYC FORM. KYC मतलब नो योर कस्टमर फॉरवर्ड फॉर्मेट, जिसमें ये एक फॉर्मेट होता है, एक निवेशक की पूरी विस्तृत जानकारी इसमें दी दी गई होती है। एक तो आइडेंटिटी और एड्रेस, ये दोनों इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई होती है। ये आइडेंटिटी का पेज है, फिर एड्रेस का डिटेल है और फिर डिक्लेरेशन है। ऐसे तीन हिस्सों में इसको भागा जाता है। हम पहले देखते हैं कि आइडेंटिटी डिटेल्स में क्या-क्या चीजें देखनी है। ये एक जनरलाइज्ड FORM है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, लेकिन FORM अक्सर ऐसा ही होता है। एक तो सबसे पहले नाम बताया जाएगा, यहाँ पर पहला नाम लिखना है, फिर मिडिल नेम लिखना है, फिर लास्ट नेम लिखना है। मेडन नेम यहाँ पर लिखना है, अगर मैरिड वुमेन है तो ही मेडन नेम आएगा, मैरिड वुमेन के लिए ये होता है। फिर फादर है या फिर स्पाउस है, उनका नाम पूरा लिखना पड़ता है, फिर उनका भी पहला नाम, उनका मिडिल नेम और फिर आखिरी का नाम। मदर्स नेम लिखना अनिवार्य होता है, मदर्स नेम कंपलसरी होता है, वो हमें लिखना पड़ता है। uh, उसके बाद हम यहाँ पर मेंशन करेंगे कि gender, male, female, transgender, date of birth जो पैन कार्ड में लिखी गई है वही यहाँ पर लिखना अनिवार्य है। सिंगल है, मैरिड है, जो कुछ भी अपना स्टेटस है वो यहाँ पर देना है। नेशनलिटी, ये KYC FORM जो है वो इंडियन नेशनल नेशनल्स के लिए ही है, इंडियन सिटीजन्स के लिए करके यहाँ पर नेशनलिटी इंडियन टिक करके दिया गया है। स्टेटस रेसिडेंट इंडिविजुअल, फिर बाकी सारे जो अलग अलग स्टेटस होते हैं जो कुछ समय के लिए अपने देश में रहते हैं, कुछ बाहर रहते हैं, एनआरआई एनआरई जो स्टेटस होते हैं, ये उनके लिए नहीं है, ये रेसिडेंट इंडिविजुअल के लिए ही है। फिर पैन नंबर, जो पैन हम लोग एनक्लोज करने वाले हैं उसका डिटेल हमको यहाँ पर देना है। आधार कार्ड का भी एक नंबर होता है, वो हमें सारे डिजिट्स यहाँ पर लिखने हैं। और specify the proof of identity, हमने क्या सबमिट किया है, पैन कार्ड सबमिट किया है, आधार सबमिट किया है, पैन कार्ड तो कंपलसरी, तो पैन कार्ड यहाँ पहला आएगा, उसके बाद साथ में क्या दिया है वो भी हमको लिखना है। फोटोग्राफ यहाँ पर हमें सबमिट करना है। यहाँ पर और एक लिखा है कि रिसेंट फोटोग्राफ होना चाहिए और इसके ऊपर साइन करनी है। साइन अक्सर चेहरे के ऊपर चली जाती है तो चेहरा थोड़ा सा संभाल कर साइन क्रॉस करनी है। आधी साइन हमारी कागज़ पर आएगी, आधी साइन हमारी फ़ोटो पर आएगी। ये आइडेंटिटी के लिए हो गया। अब हम एड्रेस के लिए बात करते हैं। एड्रेस के लिए क्या क्या, किस तरीके से हमें ये पूरा भरना है? हमारा पूरा एड्रेस हम यहाँ पर लिखेंगे, कौन से शहर में रहते हैं। ये एड्रेस के लिए हमें दो लाइंस दी गई है। कैपिटल में FORM भरते वक्त कैपिटल में ही FORM भरे। ये हम फ़िज़िकल KYC की बात कर रहे हैं। शुरू में बताना रह गया था कि हम फ़िज़िकल KYC कैसे बनती है, इस पर बात कर रहे हैं। शहर, फिर डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, कौन सा देश इंडिया ही आएगा यहाँ पर, स्टेट कौन सा आएगा वो लिखेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर, मोबाइल नंबर यहाँ पर लिखना है, रेसिडेंस का नंबर लिखना है, अगर ऑफ़िस में टेलीफोन है तो वो लिखना है। ईमेल एड्रेस भी अक्सर कंफ्यूजन होता है कि स्मॉल में लिखे कि कैपिटल में लिखे, क्योंकि हमारे ईमेल एड्रेस अक्सर स्मॉल में रहते हैं, लेकिन फिर भी ईमेल एड्रेस लिखते वक्त वो भी हमने कैपिटल पे ही लिखना है। समझने के लिए आसान जाता है क्योंकि उसमें एक भी अल्फ़ाबेट अगर गलत हो जाता है तो हमें आ, हमारा कम्युनिकेशन टूट जाएगा। परमानेंट एड्रेस ये यहाँ पर लिखना है। अगर करस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग है तो यहाँ पर वापस सिटी, कंट्री, स्टेट वगैरह ये सारी चीजें। एड्रेस डिटेल सही का वैसे होना चाहिए जो कि हम एड्रेस प्रूफ दे रहे हैं, सो वो इंपॉर्टेंट है। एड्रेस मस्ट एग्जैक्टली मैच, जो कि हमारे पासपोर्ट, आधार जो कुछ भी हमने दिया होगा उससे मैच करेगा। फिर ये डिक्लेरेशन कि हमने जो भरी हुई इन्फॉर्मेशन है वो सारी सही है, यहाँ प्लेस, डेट और यहाँ पर हमारे सिग्नेचर। KYC इस तरीके से भरी जाती है, इस तरीके से FORM भरना चाहिए। कैपिटल साफ सुथरा FORM भरे, काटा पीट ना करे तो अच्छा रहेगा। हम यहीं पर रुकेंगे। आपको हमारे सत्र पसंद आ रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। यही विषय इंग्लिश और मराठी में भी उपलब्ध है, यूट्यूब चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं।